एक क्वेश्चन है four by x plus seven y by y बराबर ग्यारह और three by x minus five by y बराबर माइनस दो। ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, विलोपन विधि से हल करना है और इसके पीछे भी बहुत सारे मैं क्वेश्चन बनाकर डाल दिया हूँ, प्लीज़ आप मेरे चैनल पर दबा करके जरूर देख लीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए विलोपन विधि से हल करने के लिए क्या करना रहता है, यहाँ पर y है, यहाँ पर y है, अगर y को हटाना है तो पूरा y को एक बराबर करना होगा, मतलब सेम करना होगा, ठीक है। सेम करने के लिए क्या करते हैं, सेवन यहाँ पर है, सेवन को नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन को नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, करेंगे और फाइव को ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। ये ये था समीकरण वन और ये है समीकरण दो। समीकरण वन में पाँच से मल्टीप्लाई किया और समीकरण दो में सात से, ठीक है। तो देखिए मल्टीप्लाई करने के बाद कैसे हो जाएगा समीकरण, ध्यान सुनिएगा। पाँच यहाँ पर है, पाँच में सारे अंक में होगा, तो यहाँ पर होगा बीस एक्स, बीस बाई एक्स प्लस पैंतीस बाई वाई बराबर पचपन, और यहाँ पर होगा सात से जब सारे अंक में कीजिएगा तो यहाँ पर होगा इक्कीस एक्स माइनस पैंतीस वाई बराबर माइनस चौदह। देखिए बराबर आ गया पैंतीस बाई वाई और यहाँ पर भी पैंतीस बाई वाई। अगर प्लस और माइनस आता है, प्लस और माइनस आता है तो यहाँ पर लिखते हैं जोड़ने पर, यहाँ पर लिखते हैं जोड़ने पर, ठीक है। जोड़ने पर देखिए साइन चेंज नहीं होता है, वो कट जाता है, और दोनों को जोड़ लीजिए, बीस बाई बीस बाई एक्स प्लस इक्कीस बाई एक्स को जब जोड़िएगा तो यहाँ पर आएगा इकतालीस बाई एक्स बराबर पचपन में से देखिए यहाँ पर चौदह घटेगा तो यहाँ पर होगा इकतालीस। क्रॉस मल्टीप्लाई जब गुणा कीजिएगा तो आपको आएगा एक्स मल्टीप्लाई इकतालीस बराबर एक में इकतालीस से गुणा गुणा करेंगे तो इकतालीस आएगा, ठीक है। यानी एक्स बराबर आपका आया इकतालीस बट्टा गुणा में है बराबर इधर भेजेंगे तो भाग होगा, तो इकतालीस में जब इकतालीस से भाग कीजिएगा तो आएगा वन, यानी एक्स बराबर आपका आया वन। अब इस एक्स बराबर वन को समीकरण एक या दो किसी में भी एक्स के जगह पर रख दीजिएगा, तो यहाँ पर रख दीजिए फोर और यहाँ पर देखिए वन रख दिए प्लस सेवन बाई वाई और देखिए बराबर क्या है ग्यारह है, अब पाँच को नहीं लिखेंगे, ठीक है, ग्यारह रख दिए। और चार देखिए चार बाई वन करिए चार करिए कोई दिक्कत नहीं है, चार को इधर भेजे, भेजेंगे तो क्या होगा, ग्यारह में से चार क्या होगा घटेगा, क्योंकि प्लस में तो माइनस में होगा, तो सेवन बाई वाई बराबर सेवन और देखिए वन है, क्रॉस मल्टीप्लाई गुणा कीजिए तो यहाँ पर देखिए सेवन होगा, क्योंकि सात में वाई में सात से तो सेवन मल्टीप्लाई वाई और सेवन वन से तो सेवन, और ये देखिए गुणा में है बराबर के इधर भेजेंगे तो क्या होगा भाग होगा, तो यहाँ पर लिखेंगे वाई बट्टा पहले से सात है और ये आएगा सात, सात सात कट गया, यानी सात में सात से भाग कीजिएगा तो कितना आएगा वन, यानी वाई बराबर वन और एक्स बराबर वन, यही हुआ आपका आंसर। धन्यवाद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए।